हेलो, नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि टाइम टू टाइम आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। अगर आप टीचिंग लाइन से हैं या देश के किसी भी कोने से टीचिंग लाइन से जुड़ी हुई बड़ी खबरें पाना चाहते हैं तो आज ही आपका अपना हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट खबरें लेकर आया हूं। जैसा आप जानते हैं कि टीचिंग लाइन से जुड़ी हुई कोई भी बड़ी खबर आती है तो आप लोगों को इन्फॉर्म किया जाता है, चाहे वो देश के किसी भी कोने से है। तो अभी एक बड़ी खबर यह है, जैसा आप जानते हैं कि बिहार के अंदर काफी भारी मात्रा में संख्या में वैकेंसीज आई थी और इसके बाद वहां के जो अभ्यर्थी थे, Candidates थे, वो खुशी से झूम उठे थे। लेकिन अभी कुछ ऐसी अपडेट आ रही है जिससे वो Candidates निराश हैं। वहां पर मांग उठ रही है कि डोमिसाइल नीति को लागू किया जाए। इसके बाद जो वहां के Candidates हैं उनका कहना है कि देश के 16 ऐसे राज्य हैं जहां पर बिहार के जो Candidates हैं, या 16 ऐसे राज्य हैं जिनमें डोमिसाइल नीति लागू होती है और अदर स्टेट्स के जो Candidates होते हैं उनको बहुत ही कम मतलब रिजर्वेशन वहां पे दिया जाता है, या आप बोल सकते हैं 5 या 10% रिजर्वेशन दिया जाता है। ऐसे में बिहार के अंदर ऐसा क्यों है? हालांकि देखा जाए तो इन Candidates की बात बिल्कुल जायज है। वहां के जो Candidates हैं उनका गुस्सा, जो वहां के मुख्यमंत्री हैं, मुख्यमंत्री जी के लिए काफी उनके अंदर गुस्सा है और उनका मानना है कि जो ये पॉलिटिक्स यहाँ की गवर्नमेंट कर रही है वो बहुत गलत है। ऐसा नहीं है कि बिहार के अंदर टैलेंट की कमी है, उनका मानना है कि बिहार के जो Candidates हैं हर स्थान में बहुत आगे हैं। और लेकिन मेरा जो कुछ खुद का मानना है, आप विचार जरूर दें इस पे। देखो, बिहार के अंदर काफी ऐसा नहीं कि टैलेंट नहीं है, टैलेंट है, लेकिन वहां पे सबसे बड़ी बात है कि प्राकृतिक आपदाएं इतनी आती हैं, या आप बोल सकते हैं कि वहां की जो, अ, वहां पे इतने रोजगार के साधन नहीं है, तो इस वजह से जो Candidates हैं अदर स्टेट्स में भी जाते हैं। अब हम बात करते हैं एजुकेशन लेवल। वहां पे मुझे लगता है कि जैसे मैंने न्यूज़पेपर में पढ़ा है तो वहां पे काफी ऐसे टीचर्स में जो फर्जी लगे हुए हैं, इवन गवर्नमेंट या न्यूज़पेपर में ऐसी अपडेट आती हैं, लेकिन गवर्नमेंट उस पर कोई एक्शन नहीं ले रही है। तो सबसे पहले तो बात ये आती है कि वहां पे जो टेट क्वालिफाइड Candidates हैं इतनी संख्या में नहीं है। जिस हिसाब से अगर हम वैकेंसीज का परसेंटेज देखें, वैकेंसीज के अकॉर्डिंग देखें जैसे अदर स्टेट्स में होता है, तो बिहार के अंदर इतना नहीं है। तो इस वजह से भी वहां की गवर्नमेंट चाह रही होगी कि जो बाहर से और टीचर आए, क्योंकि सारी जॉब तो वो लेके नहीं जाएंगे, तो ऐसा भी हो सकता है। हालांकि देखो, इन Candidates का गुस्सा जायज भी है और इस पर आप अपने विचार जरूर प्रकट करें कि आपका क्या मानना है। तो फ्रेंड्स, ये अपडेट है आप लोगों के लिए। हालांकि हम कामना करते हैं जल्दी से जल्दी इनका मुद्दा सुलझ जाए और वैकेंसीज वहां के Candidates के लिए आ जाए। तो friends, good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।